कि देखे किस पे हम सभी तो नशामुक्ति के खिलाफ हैं सभी लोग नशा देखिए दो बाते हैं जो उमा जी कह रहे हैं वो भी सामा जी के चेतना के लिए जागरण और जिहान ही चला रही है ये तो कॉंग्रेस कि नेता उनके इस सार्थक और सकारात्मक अभिहान में राजनीती करना चाहते हैं पर कॉंग्रेस के नेताओं को क्या ये नेतिक अधिकार है कि वो नशामुक्ति के खिलाब बोल पाएं वो कमलनाज जी जिन्होंने घर में शराब परोसने की योजना अपनी सरकार में बनाई थी वो कमलनाज जिन्होंने आयफा आवार्ट पार्टी में स्वयम जैकलिन फर्णानडेज और स्ल्मान खान को शराब परोसी थी वो कमलनाज जी और कॉंग्रेस से किस नेतिकता के साथ शराब बंदी या नशामुक्ति की बात करेंगे नशामुक्ति ये हम सबको के लिए बहुत महत्पूर्ण है कांग्रेस के नेता केवल और केवल राजनीती करते हैं मैं उनसे अन्रोथ करूँगा कि एक सकारात्मक आंदोलन को राजनीती की बली मत चड़ाईए नशामुक्ति आगे आने वाली पीडी के लिए बहुत महत्पूर्ण है वो कांग्रेस के नेता जो स्वयम नशे के आदी हैं वो तो हर मुद्दे पर राजनीती करना चाहते हैं और वो यदि इस तरह से अभिहा करेंगे तो निश्यत रूप से एक सार्थक अभिहान कि जो लक्ष है वो उसको प्राप्त नहीं कर पाएगा अधिके किस नहीं हम सभी तो नशामुक्ति के खिलाफ हैं नहीं सभी लोग नशादे के दो बाते हैं जो उमा जी कह रहे हैं वो भी सामा जी के चेतना के लिए जागरण अभिहान ही चला रही है यह तो कांग्रेस कि नेता उनके इस सार्थक और सकारात्मक अभिहान में राजनीती करना चाहते हैं पर कांग्रेस के नेताओं को क्या यह नेतिक अधिकार है कि वो नशामुक्ति के खिलाब बोल पाएं वो कमलनाज जी जिन्होंने घर में शराब परोसने की योजना अपनी सरकार में बनाई है वो कमलनाच जी जिन्हों ने आएफा वाट की पारिटी में सवयम जैकलिन फर्ञांडिस और सलमानखान को शराब परोसी थी हैँए वो कमलनाजी और कोंग्रेस से नेता किस नेतिकता के साथ शराब बंदी या नशामुक्ति कासी बात करेंगे नशामुक्ति ये हम सबकों के लिए बहुत महत्पूर्ण है कांग्रेस के नेता केवल और केवल राजनीती करते हैं मैं उनसे अन्रोध करूँगा कि एक सकारात्मक आंदोलन को राजनीती की बली मत चड़ाईए नशामुक्ति आगे आने वाली पीड़ी के लिए बहुत महत्पूर्ण है वो कांग्रेस के नेता जो स्वयम नशे के आदी है वो तो हर मुद्दे पर राजनीती करना चाहते हैं और वो यदि इस तरह से अभिहान को विवादास्पत करेंगे तो निश्यत रूप से एक सार्था का विहान कि जो लक्ष है वो उसको प्राप्त नहीं करता है